दोस्तों शादियों के सीजन में आपने तरे-तरे के कई डांस देखे होंगे जिसमें दुला-धुलन से लेकर बाराती और घराती भी शामिल होते हैं इनमें कुछ लोग तो इतना शानदार डांस करते हैं कि सबका दिल ही जीत लेते हैं तो वही कुछ लोग इतना फणई डांस करते हैं कि देखने वाले हस्ते हनस्ते लोटपोट हो जाते हैं आज के इस वीडियो में हम आपके लिए ऐसे ही कुछ फणई डांस के वीडियों लाए हैं जिनने देखकर अब पेट पकडगर हनसने लगेंगे ये वीडियो शुरू करने से पहले हमारे नए वीवर्स चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर दें तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो भारतिय शादियों में आपने नागिन डांस तो कई बार देखे होंगे लेकिन नागिन डांस का ये वीडियो पुरे इंटेर्नेट पे नहीं मिलेगा जिसमें ये बंदा हू बहू नाग की तरह रैंकते हुए टेंट पर चट जाता है और फिर दूसरी तरफ से ऐसे लटक जाता है मानो सचमुच वाला खतरनाक सांप हो वहीं उसका दूसरा साथी सपेरा बनकर बीन बजाकर इसे रिजाता है और वो उल्टा लटके हवा में फन लहराता है नागिन डांस के बाद अब मुर्गा डांस भी देखते जाएए देखे तो कैसे शरीर को अकडा कर मुर्गे की तरह कुकडू कुडांस कर रहा है वैसे मुर्गा डांस की बाद चल रही है तो आपको बता दें कि अब तक आपने नकली मुर्गा डांस देखा था असली मुर्गा डांस तो ये है दोस्तों नागिन और मुर्गा डांस के बाद अब हम आपके लिए ढूंट कर लाए हैं ये खास बरतन तोर डांस ये डांस वीडियो किसी शादी के दोरान का है जिनमें खाना खत्म होने के बाद बाराती खाली बरतन पीटते हुए डांस कर रहे थे उनके इस डांस के बाद कैटरिंग वाले का दर्थ तो आप समझ ही गए होंगे बरतन तोर डांस के बाद बारी हती है दारू डांस की इस डांस के जरीए ये बंदा दारू की बोतल खोलने से लेकर गिलाज बढ़ने दारू पीने और चकना काने तक के सारे स्टेप कर देता है और देखने वाले हक के बक्के रह गए आपने भी ऐसा डांस पहले शायद ही देखा होगा वा बंदे क्या तरीका डूंडा है अपने इमोशन्स जाहिर करने का सावधान सलामी दे अब इस बंदे के डांस टेप को देखकर लग रहा है कि ये कोई जवान है जो ट्रेनिंग खत्म होने के फॉरण बाद दोस्त की बारात में पहुँच गया है और मारे खुशी के नाचने लगा है इसके स्टैप्स, डांस कम और परेड पीटी ज़्यादा लग रहे हैं भले ही इस अंकल को डांस का डी भी नहीं आता हो लेकिन आंटियों के सामने लगे उँची उँची छलांगे लगाने ऐसा जंपिंग डांस किया कि रोकने से भी न रुके अरे ध्यान से अंकल जी, कहीं सिर्फ छट से ना टकरा जाएं अब जरा इन जनाब के लटके जटके देख लीजिए इनके स्टैप्स देखकर तो माधूरी क्या कोई भी शर्मा जाए ऐसा लग रहा है जैसे इनको जोर की लगी है और वाश्रूम नहीं मिल रहा ये लो अब तो इन्होंने ग्राउंड का चक्कर भी लगा लिया दोस्तों इस वीडियो को लेकर अमारा टार्गेट है कि हमें कम से कम 1000 लाइक तो जरूर मिले अगर हम लोग मिलकर इस टार्गेट को अचीव करते हैं तो हम लाएंगे इससे भी ज़्यादा इंटरस्टिंग वीडियो तो इस बात पर अभी ठोक दीजिए अपना लाइक दोस्तों अगर आपने हेलिकॉप्टर डांस नहीं देखा है तो फिर क्या देखा लीजिए हम आपकी ये ख्वाइश भी पूरी कर देते हैं ये इंजिनियर डांस भी आपने कहीं नहीं देखा होगा लीजिए आपके लिए पेशे खिदमत अरे अब इस नकली माइकल जैक्सन और भी देखते जाएए जी करता है अब भी मार दू जूता निकाल के ये बंदा भी माइकल जैक्सन को कॉपी करने की पूरी कोशिश कर रहा है लेकिन लाग हाथ पैर मारने के बाद भी बेचारा कॉपी नहीं कर पा रहा पले ही ये बच्चा 3-4 साल का हुगा लेकिन डांस के मामले में बड़े बड़ों को पचार देता है देखिए इसका कमाल का डांद लड़कियां चाहे छोटी हो या बड़ी नखरे करना तो इनका जन्म सिद्ध अधिकार है अब इस बच्ची को ही देख लीजिए कैसे नकरे दिखा दिखा कर डांस कर रही है इसके मासूमियत बरे एक्स्प्रेशन सब को इंप्रेस कर रहे है इस विदेशी जोडे ने देशी इंडियन स्टाइल में शादी की और डांस भी इंडियन स्टाइल में किया जी ओ राजा शादियों में डीजे बजता है तो कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है इस दूले राजा कभी यही हाल है देखिए कैसे कमरिया हिला हिला कर डांस कर रहा है अब जैसे तैसे दूले को घोडी पर बिठाया गया जिसके बाद एक दोस्त नास्ते नास्ते इतना जोश में आ गया कि दूले की गोडी पर ही चड़ कर नाचने लगा जिसके बाद जो हुआ वो आप खुद ही देख लीजी इस घटना के बाद ये गोडी इतनी खबर आ गई कि अगर कोई इसके पास भी जाकर डांस करता तो ये उसे दुलाती मार देती नास्ते नास्ते जीजा जी इतने भावुक हो जाते हैं कि दीदी को गोड में उठाने लगते हैं दीदी के बढ़ते वजन को जीजु से नहीं पाए खेर इस बेज़्यती का बदला तो दीदी घर जाकर ही लेगी शादियों के माहुल में नाचने का तो मन सबका करता है लेकिन कुछ लोग इस इंतजार में रहते हैं कि कोई उन्हें नाचने को कहे और जब कोई उन्हें नाचने को कहता है तो शुरुआत में तो आनाकानी जरूर करेंगे लेकिन बाद में मान जाते हैं फिर तो इतना नाचते हैं कि मानो पूरी बड़ा साजी निकाल दे इसी तरह उचल कूद कर रहे इन दादा जी का सारा माइकल जैक्सिन तब काफूर हो गया जब इनकी पतनी आटों में लठ लिये उनकी तरफ दोड़ी चली आती है और कहती है न तो नाचने की उम्र है और नहीं सलीका बड़े आए नाचने वाले वैसे नाचने का सलीका सीखना हो तो इन महाशे से ट्रेनिंग ली जा सकती है जो 82 साल की उम्र में भी ऐसे नाच नाच कर सेंटर आफ अट्रेक्शन बन रहे हैं उसी तरह ये दादी भी अपने डांसिंग स्टैप की वज़े से इंटरनेट पर खूब वाइरल हुई थी अब आज की इस बसंती को देखिए जो पुरानी वाली बसंती से बिलकुल अलग है और इन कुत्तों के सामने भी नाच रही है बिचारे कुत्ते कान खड़े किये इस बसंती को टुकुर टुकुर देख रहे हैं इन चोटे सरदार जी ने कुट्टों के साथ जो किया वो तो और भी फनी है एक तरफ ये लिटल सरदार जी भंगड़ा कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये कुट्टे उनकी दरफ बॉंके जा रहे हैं चोटे सरदार को कहां फर्क पढ़ने वाला था ये उन कुत्तों को चड़ाने के लिए ही और भांगडा करने लगते हैं बड़ा क्यूट वीडियो है ये सरदार जी तुससी कमाल कर दिता दोस्तों जरूरी नहीं है कि हर डांस मज़ेदार हो कुछ डांस तो इतने बोरिंग होते हैं कि जानवरों तक तो पसंद नहीं आते दोस्तों डांस में एक्सप्रेशन्स की बात करें तो इस बंदे के एक्सप्रेशन्स के आगे तो गोविंदा भी चाय कमपानी है वैसे इस चच्चा ने एकदम लड़कियों की तरह एक्सप्रेशन्स देकर जो ठुमके लगाए हैं वो कहे ढा रहे हैं इनके आगे तो लड़किया भी फेल हैं कभी किजी को आरती पर डांस करते देखा है ट्रेन में सफर कर रहे इस ग्रूप ने कुझ बियारी जी के आरती पर बड़ा ही दमाकेदार डांस किया कुछ लोगों पर डांस का भूत इस कदर सवार हो जाता है कि म्यूजिक ना हो तो राह चलते ट्रक के होंट पर नागिन डांस करने लगते और महौल को खुश नमा कर देते ऐसे ही इस नौटी बॉय ने सड़क पर खड़ी एंटी थेफ्ट बाइक को अपने पैड से मारा तो बाइक का अलाम बजने लगा फिर इसी शरारती बच्चे ने जो सोलो डांस किया वो बहुत ही कमाल का है बच्चे के इस शरारती भरे डांस को देखकर आपको मज़ा आया की नहीं? कमेट जरूर कीजिएगा वीडियो राजस्तान का है जिसमें एक लड़का जोश में आकर स्टेज शो के दौरान चड़कर डांस करने लग जाता है वहां ठुमके लगाती एक महिला डांसर को ये रास नहीं आया बस फिर क्या था? उसने लड़के को उठा कर जो चकरी के तरह गोल गुमाया कि लड़के की आलत ही खराब हुगी इस गटना के बाद चायदी कभी वो लड़का स्टेज पर जाकर डांस करने की सोचेगा डांस करते समय भी अलर्ट रहना जरूरी है या आप इस वीडियो को देखकर समझ ही जाएंगे तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में